फाना कैमली के ग्राम कुया निवासी आठ साल की बच्ची अपने घर पर अकेली थी उसकी मा घास लेने गई हुई थी जब कि पिता दिल्ली में रिक्षच चला कर मस्दूरी कलता है पीडित बच्ची के मताबिक वह आरोपी गुल फाम के भाई बहन के साथ खेल रही थी थोड़ी देर बाद आरोपी उसे अपनी हवस का शिकार बनाने के लिए मोबाइल दिखाने के बाहने पीडित बच्ची को उसके ही घर पर ले गया और वहां ले जाकर बलातकार करने की कुशिश की थोड़ी देर बाद उसकी मा घास लेकर पहुंची उसे इस अवस्था में देखकर मा के होश उड़ गए महीला के शोर मचाने पर भीड इखटा हुई लेकिन आरोपी भागने में सफल हो गया परिवार वाले नयायकी गुहार के लिए बच्ची को साथ लेकर थाना कैमरी पहुंचे और इंस्पेक्टर शुशील कुमार को प्रात्ना पत्र देकर नयायकी गुहार लगाई इस संबन में पुलिस ने घटना इस्थलका मौके का मुएना किया और ग्रामेरों से पूस्ताजबी की वहीं तहरीर के आधार पर पुलिस आरोपी की तलाश में चुट गई है पुलिसी शिकायद कर दी अफरसों से भागा हुआ है